हाई आज हम और हमें chapter 2, polynomials, video number 3. Video no.2 में हमें सीखा भी 0, 0 polynomial क्या होते हैं और आज हम सीखेंगे geometric meaning of 0s of a polynomial इससे पहले कि मैं आपको यह बदाउ geometric meaning of 0s of a polynomial का क्या मतलब होता हैं पहले हैं आप समझते हैं कि एक पर्वामिल जे कितने 0s हो सकते हैं, ठीक है? तो अभी जैसे मैंने आपको कैटर्वी बताई थी वीडियो नॉबर 1 में कि लीनेर पॉलियो मेल होता है हमारे पास वीडियो नॉबर 2 में उपने डिस्कास किया था लिऑ कोड्राइक होता है क्यूбिक होता है and कोड्राइक होता है ऐसा नहीं गहीं कि और नहीं होता हैं बटिहां अपना फोकस इन छाट एक पे पर रखेंगे जेरी इसके डिजी वखने हैं इसके डिजी तू होती है नॉबर 8 में and the degree of bi-quadratic polynomial is 4. अब हम यह देखते हैं कि इसके 0s कितने होंगे, इसके 0s कितने होंगे, ऐसा नहीं है कि कितने भी हो सकते हैं, एक rule होता है इसका, तो linear polynomial के 0s, जाद़ से जाद़ एक ही हो सकता है, इसका मतलब ऐसा भी हो सकते हैं कि linear polynomial है, इसके 0s ही नहीं है, ऐसा कैसे होगा, एक example से देखते हूं, सबोज मैंने आपको एक polynomial दिया, मैं आपको quadratic का example देती हूं, एक quadratic polynomial दिया हूं, x2 plus 4, अब मैं यह देखना चाहते हूं, कि ऐसा कॉन से number है जिसको 0 बना सकता है, तो मैं इसमे कोई भी value put करो, सबोज मैंने 1 put की, तो मेरे पास आगे 5, मैंने minus 1 put करी, तो भी मेरे पास आगे 5, यह not equal to 0 है, यह भी not equal to 0 है, अगर मैं इसमे पूट करती हूं 2, तो मेरे पास आथ है 8, ऐसे मैं कोई भी value put करी हूं, हर बार, answer 0 नहीं आपा रहा है, और आपके राय करके देखना, आपके कोई भी value put करना, answer 0 आई नहीं नहीं है, तो इसका मतला, इस polynomial के कोई 0 जी नहीं है, ठीक है, तो ऐसा भी हो सकता है, तो आपको देखते हैं, कि linear polynomial के जादर से जादर, जादर से जादर हम होते हैं, maximum, maximum two zeros हो सकते हैं, sorry, one zero हो सकता है, I am sorry, this is maximum one zero, ठीक है, इसका मतला, या तो कोई 0 नहीं होगा, या एक होगा, इसके होंगे, maximum two zeros, तो इसका मतला, ती possibilities हांगे, या तो कोई zero होगा नहीं, या एक ही zero होगा इसका, या two zeros आएंगे, इसमें, maximum three zeros, तो आपे एक, दो, तीन, चार possibilities आएंगे, no zeros, one zero, two zero, and three zeros, ठीक है, degree four में, maximum four zeros होगे, maximum मतला, जादर से जादर, इस से जादर नहीं हो सकते हैं, तो इसके, no zeros, one zero, two zeros, three zeros, and four zeros, आप एक बात observe करो, कि जितनी degree हैं, उतनी maximum zeros हो सकते हैं, तो इसलिए degree है, important होगी, ठीक है, तो अभी number of zeros पता चेखें, अब हम समझेंगे, geometric meaning of zeros of a polynomial क्या होते हैं, geometric meaning का मतलब हो गया, कि किसी भी polynomial को draw किया जाए, तो उसकी particular shape आएगी है, यानि कि जो हम linear को draw करेंगे, तो एक different shape आती है, quadratic को draw करते हैं, different shape आती है, cubic को करते हैं, तो अलग shape होती है, इसका नातर है हुआ, कि कोई graph बना हुआ है, और आप देख के बढ़ा सकते हो, कि okay, इसका जो पाल्ला मेल है linear होगा, या quadratic होगा, या cubic होगा, तो देखते हैं कि कैसे बढ़ा चलेगा, कैसे होती हैं कि shapes, इसका नातर हुआ है, इसका नातर हुआ है, इसका नातर हुआ है, मैं बान बान आपको, cases बपाते हुआ, यह बहुत easy topic है, आपके exercise, 2.1 को बहुत है, इसके के पर base हो, आप उस exercise को बहुत easily कर पाऊँगे, इस video के पात, linear polynomials, आप straight line, जैसे अब graph में एक straight line बन रही है, तो इसका मतलब हो क्यों हो गया, आप linear polynomials है, एक बान आप देखते हैं कि tis-kis type से हो सकता है, एक तो यह possibility हो गए कि वो graph ऐसा दिखे, एक option ऐसे भी हो सकती है, कि वो graph ऐसा दिखे, ऐसे भी हो सकता है, कि वो graph, ऐसा दिखे, ऐसे भी तो हो सकता है, कि वो graph, ऐसा दिखे, यह, ऐसे बहुत सारे option कोंगी, मैं सारे तो भी block कर रही हूं, बठा कुछ कर रही हूं, ताकि आप कोई clear idea रच जाएगी, यह होता कैसे है, सो जबी भी हम देए पॉलिमोमिल का graph बनाते हैं, हमेज़े एक straight line की आएगी, CV line, CV line ऐसे है, ऐसे है, ऐसे है, इस बात से कोई फराख नहीं पड़ता है, तो एक तो बात हमेरी पता चल लें, कि shape से type of polynomial नानाँ पड़ता है, दूसरी बात, graph को देखे हम यह भी बदा सकते हैं, कि इस polynomial यह कितने zeros हैं, नेकिन आपर हमें देखना कैट, सिर्फ यह रहना है, यह line x-axis को कहां कहां पर cut करती है, यह कितने points पर cut करती है, यह यह यहां पर कर लिए, तो क्या और किसी points पर cut कर लिए, नाए, तो इसके कितने zeros होगें, यह line x-axis को कितने points पर cut कर लिए, यह x-axis से मिली निया रही है, कहीं पर भी नहीं, तो यहां पर क्या आगें, नो zeros, यह line x-axis को कितने points पर cut कर लिए, सिर्फ यहां पर, इसको नहीं पेखना है, यह y-axis है, सिर्फ यहां cut कर लिए, तो कितना आगें, 1-0, वैसे भी हमने देख वाजा, कि linear volume मिलके, यह तो 9 zeros होंगे, यह 1-0 होगे, जादर से जादा 1, 1 से जादा होई नहीं सकते है, तो हम एक बात पहले से पता है, कि answer यह तो 0 आएगा, यह 1 आएगा, तो यहां पर कितने points पर cut कर लिए, 1 point पर, तो 1-0, यहां पर, 1-0, यह clear हो गया, बिल्कुल यह concept हम, quadratic के लिए लगाएंगे, सर्फ फारग काम पर आएगा, shape, shape different हो जाएगे, बात यही रहेगे, कि shape से पहले बात थोड़ा quadratic है, फिर देखेंगे कि वह जो shape है, वह x-axis को कितने points पर cut कर लिए, उतने 0-0 हो जाएगे, खरेंगे? Okay, चलब अब हम करतें, quadratic, quadratic के अंबर हमारी जो shape होएगी, हम क्यास कर सकते हूँ? यह हमारी shape होगी, U-shape, तो हमारी पास, measure shape U-I, मैं आपने skip examples बना के देखाती हूँ, यह तो graph ऐसा हो सकता है, U-shape, okay, आपको पता है न, quadratic degree कितनी होती है, yes, ऐसे भी हो सकता है U-shape, यह मैं पाखर्यू, P-X के रहे, okay, पॉल्मेंट जब पॉल्मेंट अविलबल X है, यह X-axis है, यह Y-axis है, okay, यहां पर ऐसे भी आसकता है, hmm, ऐसे भी हो सकता है, एक option यह भी है, यह option यह भी है, जैसे यह बनाई है न, बस अब उसका नीची के तरफ लजाएगा, ऐसे भी हो सकता है, यह को अगरेटी, तो यह जो shapes है, यह सारे के सारे quadratic polynomial के है, अब हमेरे बस कहने हैं, number of zeros, number of zeros का rule के है, सिर्फ इतना सा देखना है कि graph X-axis को कितने points में cut कर रहा है, ठीक है, तो यहां पर graph कितने points में cut कर रहा है, बोलिए one point, कि कितने zeros होगे, one zero, अच्छे, जो मैं आपको अभी जोड़े पहले बताया था, उसके accordingly, quadratic polynomial के कितने zeros होगे है, maximum two, तो इसका मतलब इन सब में है, हमारा answer यह तो zero आएगा, यह one आएगा, यह two आएगा, यहां तो यहां पर कितने zeros होगे, एक यह point, एक यह point, two zeros, क्यां यहία ग्रांव, एक सेस्सेस को काट कर रहा है? NO. यहां पर क्या अए नो zeros, क्या यह года x-aż को कल रहा है? YES. एक यह point पर, तो यह आए 1-0. क्या यह grad आएक्स- 추स्ज़ को कल कर रहा है? हाँ, जी, कर रहा है, तो यहां पर क्या आएगा? Two zeros. क्या यह ग्राम x-axis को कट करना है? No. So, no zeros. वे तो टेश्ट भी लिए गाना है. तो ऐसे हुए नम्रो जीरो पाता चाहता है. अब हम करते हैं, क्यूबिक पॉलिमामेल. क्यूबिक पॉलिमामेल पे ना ही स्ट्रेट लाइन है और ना ही यूशेट है. क्या आपको है क्या है यूबिक पॉलिमामेल के डिग्री किति ही होती है क्यूबिक पॉलिमामेल के Degree 3 होती है. तो क्यूबी कार्म में मैक्सिकुम कितने 0 हो सकते हैं? कें 0 हो सकते हैं? तो यान कि जो भी में ग्राव पनाओंगी, वहां पे आंसर आपका या पर 0 आएगा, या 1 आएगा, या 2 आएगा, या 3 भी आ सकता है तो इसके option देते हैं, एक variety तो ऐसे हो सकती है, कि graph ऐसे हो सकती है, और ऐसे आपका है एक option ऐसे भी हो सकती है, कि graph ऐसे चला क्या सकती है मैंने बताया था, ना ही ये u-shape होगी और ना ही ये straight line होगी तो इसमें fixed shape भी हो सकती है, सिर्फ इतनी सी बाद जो हो रहे है कि straight line नहीं होगी और u-shape नहीं होगी, ठेक है? दूसरा option हो सकता है, ये option ऐसे भी हो सकता है ऐसे इसमें भी variety है, options आपर तीन options करते हैं मैंने तो यहां पे कितने points पे cut हो रहा है, एक ये point, एक ये point, एक ये point कितने zeros आगे? three zeros कितने points पे cut हो रहा है? one point पे, तो one zero यहां पर one and two touching भी count होता है, यहां से हम touch हो रहा है, इसको भी count करते है ठीक है? तो हमने सीखा कि geometric meaning of a polynomial क्या होता है एक ग्राफ को देखके आप नी कैसे बता सकते हूं कि यह कॉंसा अलग पोलिनोमिल है और इसके कितने जीरो से अब आप exercise 2.1 अटेंट कर सकते हूं क्योंकि आपको concept clear गो चुका है ठीक है? अब हम next video पे next concept पढ़ेंगे ओके, till then bye bye, thank you झाल